दोस्तों, अगर आपके हाथ पैर में सुन्नपन की समस्या रहती है, मांसपेशियों में ऐठन होती है, साथ ही शरीर में थकान है, जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पोटेशियम की कमी। पोटेशियम की कमी दोस्तों गर्मी के मौसम में अक्सर देखी जाती है। गर्मी में पोटेशियम सबसे ज्यादा शरीर में कम होता है। खान पान में पोटेशियम की कमी और पसीने के लगातार बहते रहने से पोटेशियम तेजी से कम होता है। पोटेशियम की कमी अगर शरीर में हो जाए तो शरीर कैसे संकेत देता है और इसकी कमी को कैसे पूरी की जाए, तो मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं पोटेशियम शरीर के लिए क्यों आवश्यक है। दोस्तों, पोटेशियम वो जरूरी मिनरल है जो शरीर को हेल्दी बनाने में हेल्प करता है। यह हमारे मसल्स को मजबूती लाने के साथ साथ नर्व को भी मजबूती देता है। शरीर में पानी की कमी होने से भी बचाता है। इतना ही नहीं, पोटेशियम बॉडी में प्रोटीन के साथ साथ कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़कर इसके उपयोग करने का काम भी करता है। अगर पोटेशियम की कमी हो जाए शरीर में तो कौन सी बीमारियों का खतरा होता है उसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले बीमारी होगी आपको हाई ब्लड प्रेशर। जी हाँ, पोटेशियम ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है और अगर ये कम होने लगे तो इससे भी हाई बीपी की समस्या होती है। इसलिए हाई बीपी के मरीजों को हमेशा पोटेशियम वाले खाद्य पदार्थ खाने की सलाह दी जाती है। दूसरा बीमारी हो सकता है हार्ट डिजीज और स्ट्रोक का खतरा। पोटेशियम का स्तर कम होने पे बीपी हाई होता है, इससे स्ट्रोक, ब्रेन हैमरेज और हार्ट अटैक का खतरा बढ़ता है। इसके अलावा अगर पोटेशियम की कमी लंबे समय तक बनी रहे तो ये हड्डियों की समस्या का कारण भी बन जाता है। पोटेशियम की कमी की वजह से दोस्तों आपके बाल कमजोर हो जाते हैं, कमजोर होकर टूट कर झड़ने लगते हैं, क्योंकि प्रोटीन का सही अवशोषण शरीर में नहीं हो पाता है। इसके अलावा पोटेशियम की कमी होने की वजह से स्किन पर दाने निकलते हैं। कई बार पिंपल्स होने के पीछे भी यही वजह होती है। इसके अलावा डैंड्रफ की समस्या भी बढ़ती है। इसके अलावा अगर पोटेशियम की कमी हो जाए ना तो माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है। सिर के एक हिस्से में होने वाला दर्द यानी कि माइग्रेन भी पोटेशियम की कमी का एक कारण होता है। चलिए, अगर अब पोटेशियम की कमी अगर शरीर में हो जाए तो पता कैसे चलेगा हमें, इसके बारे में जान लेते हैं। तो आपको थकान महसूस होगी, हाथ या पैर में कमजोरी का बढ़ना और कई बार सुन्नपन में तब्दील हो जाएगी, है ना, कमजोरी बढ़ेगी, सुन्नपन या फिर नमनेस की समस्या देखी जाती है। मांसपेशी में अक्सर खींचाव और ऐठन होगा, खासकर रात को जब आप सोओगे तो पिंडलियों में ऐठन होगा, खींचाव जैसी महसूस होगी। लंबी सांस लेने या फिर सांस फूलने की समस्या होती है। कब्ज या फिर दस्त दोनों में कुछ भी हो सकता है। पोटेशियम की कमी से हमारे दिमाग से पाचन क्रिया की मांसपेशियों तक जाने वाली नसों में सिग्नल नहीं भेज पाते, जिससे परेशानी होती है। सिर में दर्द होता है, लगातार आपके सिर में दर्द रहना या फिर सिर के किसी एक हिस्से में दर्द होना और ये दर्द कई दिनों तक बने रहना, ये पोटेशियम की कमी के संकेत हैं। तो दोस्तों, आज हमने जाना पोटेशियम की कमी से होने वाले रोगों के बारे में। अगर आपको इस तरह के सिम्टम्स आपके शरीर में दिखते हैं तो आप पोटेशियम वाली चीजें खाना शुरू कर दीजिए।
तो पोटेशियम की कमी को पूरा करने के लिए सबसे अच्छी चीज़ है वो है केला। रोज़ाना दो बनाना खाना शुरू कर दीजिए। इसके अलावा बॉइल्ड पोटैटो खाइए, है ना, मशरूम खाइए, पालक खाइए, आप एप्रीकोट्स भी खा सकते हैं, ड्राइड एप्रीकोट्स मिलता है बाजार में, आप ले आइएगा। आलमंड खाइए, रात को आठ से दस बादाम भिगोकर खाइए। इन सभी चीज़ों को अगर डाइट में आप शामिल कर लोगे ना तो पोटेशियम की कमी आपकी पूरी हो जाएगी। इसके अलावा आप टमाटर खा सकते हैं, किशमिश खा सकते हैं, है ना, बनाना चिप्स वगैरह खा सकते हैं, मशरूम खा सकते हैं। और अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप क्या कीजिए, मछली को डाइट में शामिल कीजिए। वीक में दो दिन मछली खाना शुरू कर दीजिए, इससे पोटेशियम की कमी भी पूरी हो जाएगी और साथ में आपके शरीर में बहुत सारे न्यूट्रिशन भी मिलेंगे। ब्रोकली खाइए, ब्रोकली अगर मिलता हो कहीं तो ब्रोकली लेकर आइए। अंडे खाते हो तो अंडे खाइए, रोजाना एक या दो अंडे खाना शुरू कर दीजिए। अभी स्वीट पोटैटो मिलेगा, यानी कि शकरकंदी मिलेगी ना, तो शकरकंदी के अंदर भी पोटेशियम भरपूर मात्रा में होता है। तो अगर आपको इस तरह के सिम्टम्स दिखते हैं तो जरूर इसे डाइट में शामिल कीजिए। और काफी सालों से इस तरह की दिक्कत है तो आप डॉक्टर से बात करके पोटेशियम का सप्लीमेंट भी ले सकते हैं।